स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने पर्मेरेंट टिशू में सिंबल प्रकार के उतक में पैरेंट कायमा के बारे में समझाते हैं आज हम पैरेंट कायमा का वित्रण के बारे में बात करें हैं यानि पैरेंट कायमा कहां कहां पाया जाते हैं ये cells cortex, pit, छेतर में पाई जाती हैं इसके अलावा जायलम और अफ्लोयम में भी cells पाई जाती है पादब में अधिकांश भाग इनी के द्वारा बना होता है अब इनके कारे क्या है ये cells ground tissue का कारे करती है यानि भरन होता पूरे पौदे में भरी रहती है जिनके बीच-बीच में और tissue पाई जाते हैं इन में संचित भोजन भी पाई जाता है और chlorophyll की उपस्तिती में ये प्रकाश संचेशन का कारे भी करती है मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जिन पौदों में पत्या नहीं होती है ज़ड़ जाती है जिरो फिटे कौदे ऐसे बहुत से होते हैं उनमें stem ही प्रकाश संचेशन का कारे करता है और ऐसी वस्ता में जो परनकाईमा होता है उनके अंदर chlorophyll डवलप हो जाता है तो ऐसी वस्ता में जो परनकाईमा है उसे हम क्लोरनकाईमा कहते हैं ये पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था तो इसलिए परनकाईमा भोजन संचेशन का कारे भी करती है अब बात आती है दूसरे प्रकार की सिंपल पर्मनेंट टिशू की उसको हम क्लोरनकाईमा या स्थूल कौन उतक भी कहते हैं ये जीवित कोशकाई होती हैं इनकी सेल्स वाल में सेललोस के साथ साथ कैल्शियम पैक्टेट अधिक मात्रा में डिपॉजिट हो जाता है जिससे सेल वाल मोटी हो जाती है पैक्टेट की उपस्तिति के कारण ये लचीली हो जाती है क्योंकि पैक्टेट में हाइडरोफिलिक घुन पाए जाती है यानि पानी के प्रती आत्मिता पाई जाती है सेल्वाल की मोटाई असमान होती है कोन वाले छेत्रों में इसकी मोटा यादिक पाई जाती है जैसे जैसे सेल्स की लंबाई में व्रद्धी होती है सेल वाल का स्थूलन भी साथ साथ होता जाता है जिसके कारण पौदों के तरुन अंग जिसे टहनी पनवरंत पुष्प वरंत में लचीला पन पाया जाता है यानि कॉलन काईमा या स्थूल कौन नाम से हम देख रहे हैं स्थूलता देना यानि लचीला पन कॉलन कायमा या स्थूल कौन उतक पौदों में लचीला पन परदान करता है इसी कारण बड़े बड़े जो पेड़ होते हैं वो आंधी तुफान में भी आसानी से नहीं टूलते हैं अब इसके हम वित्रन की बात करते हैं यह उतक डायकॉट पौदों के हाइपोडर्मिस शेत में पाया जाता है मोनोकॉट में नहीं पाया जाता है क्योंकि मोनोकॉट पौदे आपने देखा होगा उचाई लंबाई उनकी ज़्यादा नहीं होती है चोड़ाई भी ज़्यादा नहीं होती है इसलिए उनके इतने लचीली पन की आविशक्ता नहीं होते है अब कार इन सेल की उपस्तिते के कारण पौधों में लचीला पन हो जाता है जिसके फलसरूप पौधे बिना तूटे जुग जाते हैं कभी-कभी जीविस सेल्स में क्लोरोफिल की उपस्तिते कारण प्रकास संसेशन भी होता है यानि कॉलन कायमा भी कभी-कभी प्रकास संसेशन का कार कर सकता है अब बात करते हैं कॉलन कायमा के प्रकार की कॉलन कायमा तीन प्रकार का होता है लेमिनर और प्लेट कॉलन कायमा लेकुनर और तीसरा है एंगुलर तो तीन प्रकार का कॉलेंड कायमा पाया आप पहले वाले कॉलेंड कायमा की बात करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें और यह वित्ती नहीं, और यह वित्ती ओपर नहीं, टेंजेंशन वाल्स पर यह स्थूलन पाया जाता है, दूसरा है लेकुनर, लेकुनर मतलब स्पेस, खाली, तो जब पौदों की कोशिकाओं के अंतर कोश्की अफकाशों में, के चारों और, यदि कोश्का वित्ती पर केते हैं, नीचे डायग्राम में आप देख सकते हैं, उसके बात हैं, एंगुलर कॉलन का, क्या मतलब है, कोश्काओं जब एक दूसे से संग लगी होती हैं, जुड़ती हैं जहां पर माई, एक एंगल बनता है, उसके बात हैं, एंगल एंगल पर यदि स्थूलन पाया तो उसे हम एंगलर कॉलन कायमा कहते हैं, इसका एक्जामपल है, गेंदा और दतूरा, इसके बाद आती बात, दूसर प्रकार के उतक है, दूसर प्रकार का उतक है, स्क्लेरन कायमा, यानि द्रन उतक, पहला था कॉलन कायमा यानि स्थूल कॉन उतक, दूसरा है, स्क्लेरन क प्रदान करने वागए ये मोटी बित्ती वाली म्रत कोशकाएं होती हैं इन सेल्स की सेल वाल पर लिगनिन की परत पाई जाती है लिगनिन पानी हवा के लिए अपारिगम होती है जिसके कारण सेल्स की जीवद्रव को पानी और हवा नहीं मिल पाता और उसके कारण सेल परपक कवस्ता में मृत हो जाती है किन्तु मोटी बित्ती के कारण ये पौधे पौधों को ये कुश्काएं पौधों को द्रणता प्रदान करते है जब मोटी होंगी स्थूरन पाया जाएगा लिगनिन का और मृत हो जाएगी तो ये द्रण हो जाती है और पौदे को द्रणता देने का काम करती है ये दो प्रकार की होती है दो समुहूं बाटा है पहला है स्क्लेरन कामेटर्स फाइबर और दूसरा है स्टोन सेल्स और स्क्लेरीड्स तो पहले हम बात करेंगे के स्कلार कामिटर्स फाइबर गया है इस इन कुछक ओं की लंबाई काफी अधिक वे चोड़ाई कम खोलते है सिरे नकीले होते हैं दो से्ल्स के सिरे जोड़े होने के कारण रेशे जैसी से्ल्स पौदों को दर्णता प्रदान करते हैं यह रेशे पौदों में उन स्थानव पाए जाते हैं जहां तनाव और खिचाव अधिक होता है जैसे पेरिसाइकल जायलम फ्लोयम रेशों की लंबाई 2 से लेकर 3 मिलिमीटर होती है लेकिन कभी-कभी इनकी लंबाई 50 से लेकर 60 सेंटी मीटर भी हो सकती है जैसे जूट या पटसन अब ये जो स्क्लेरन कामेटर्स फाइबर है ये तीन प्रकार के लिए पहला है जायलरी और वुट फाइबर दूसरा है एक्स्ट्रा जायलरी फाइबर और तीसरा है सरफेस फाइबर अब Xylari Fiber ये Wood Fiber के हम बात करेँ ये Wood Fiber का मुंक हिस्सा होते है ये वन TrChrist के साथ पाय जाते है क्यों से बाले Xylari ये Wood Fiber Xylari का मतलब ही Xylari के संग पाया जाना तो Tr Luck visitors के संग पाया जाते है अब ये दो प्रकार के होते है पहला है Libiform Fiber ये Fluem Fiber के समान होते हैं, इस पादप की वाईकाउं से लंबे होते हैं, बित्ती मोटी होती है, और सिंपल पिट युक्त पाई जाती है, किसमें, जैलरी अवोट फाइबर का पहला प्रकार, लिभी फॉर्म फाइबर, दूसरा है इसका, फाइबर ट्रेकीट, ये लिभी फॉर्म ऐसे गर्त जिनके दों तरफ बॉर्डर पाया जाए, दूसरा पकार है एक्स्ट्रा जैलरी फाइबर, एक्स्ट्रा मतलब अलग, बाहर, एक्स्ट्रा, और जैलरी मतलब जैलम, जैलम के अत्रिक्त, ये तंतू जैलम के अत्रिक्त कहीं भी हो सकते हैं, जैसे वल्कॉट या फ्लोयम ये बास्ट फाइवर के रूप से भी जाने जाते हैं कुकर बिटा कुकर बिटा फैमिली मतलब लौकी तुरही वाली कुकर बिटा में ये परिरम से संबंदित होते हैं यानि परिसाइकल से जुड़े पाई जाते हैं सन और जूट में ये प्राथमिक फ्लोई हैं और समू में रहते हैं तीक सिरे यानि कैंम नुकिले होते हैं अत्वा तन्तूओं के बीच हैं फसे रहते हैं तो क्या होता है इनको अलग करना बड़ा मुश्किल होता एक एक रिजे को तो इन्हें ग्रुप में अलग करते हैं पूरा-पूरा ग्रुप ही हम निकाल लेते हैं और ये तंतु समू ही वेवसाइग तंतु के रूप में इस्तमाल किया जाता है तीसरा प्रकार है सर्फेस फाइबर एक्चिल सर्फेस फाइबर वास्थिक तंतु नहीं है यह फलों या बीजों के आवरण से बनते हैं जैसे कपास में बीच की सतेप से और नारियल में मद्ध फल बित्ती से जब वास्तिक तंतू बढ़े नहीं है लेकिन का उप्योग किया जाता है वेफसाइक तोर पर जैसे कपास का हम कप्रे बनाने में करते हैं और रसी बनाने में मनारिल का मद्य जो फल बित्ती है उसके रेशों का उप्योग करते हैं तो surface fiber is not real fibers लेकिन का उप्योग वेफसाइक होता है उसके बाद इसका कारिय हम पढ़ें अदी क्या है कारियन का उप्योग का तो कार यांतिक सहीता प्रदान करना, mechanical strength देते हैं, डणता होती है और असत्य असत्य तन्तू दोनों का वेफसाइक उप्योग होता है इसके बाद बात आती है, stone cells stone cells जो स्क्लैल्म कामेटर cell जो होती है वो समव्यासी, एक जिससे व्यासी की अत्वा अनिम अताकार की भी हो सकती है cell wall मोटी होती है, जिससे अंदर की cavity लबबक समापत हो जाती है और ये अत्यंत कठोर होती है ये groups में पाई जाती है नाशपाती, नक, इत्यादी फलों के मुलायम भूदें के अंदर इस प्रकार की cells पाई जाती है ये जम उसको खाते हैं तो आपने देखा होगा कि मूग के अंदर कुछ कट-कट की आवाज आती है ये इनी stone cells की वेसे होता है कुछ कटोर बीजों के आवरण में भी इस प्रकार की cells लेयर की रूप में देखी गई है और उनका क्या कार है पादा पंकों को यात्रिंग द्रणता प्रदान करना पेडों की छाल, फल बित्ती बीज के आवरण में ये कटोरता प्रदान करती है जिससे आंत्रिक उत्कों की रक्षा होती है उसके बाद है आपका कि ये जो stone cells है ये stone cells कितने प्रकार की होती है इन stone cells के कई प्रकार तो चार प्रकार में हमने इनको बाटा है stone cells को पहरा है macrosclerid दाइगराम में देखी आप macrosclerid का ये छड़ के आकार की है ये बीच के आवरन पाई जाती है दूसरा है osteosclerids ये अस्ती के आकार की होती है डाइगराम में देखी आप नीचे हाकिया की पत्ती हैं पाई जाती है तीसरी है estrosclerids यानि तारे के आकार की देखी आप osteosclerids के right side में यह तारे क्या करके होती है यह निम्फिया की पत्ती हैं पाई जाती है और चौती है ब्रैकी स्क्लेरीट जो एक जट साइस की होती है समव्यासी होती है जो फलों के गुदें पाई जाती है जैसे नाशपाती और नक तो इस प्रकार से ये जो stone cells ही ये चार प्रकार में बाटी गए तो ये तीन प्रकार हुए किसके चार प्रकार हुए sclerid cells है stone cells के ठीक है इसके बाद हम next जो है वो अगली क्लास में पढ़ेंगे